Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 5 अगस्त से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। यह आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। याद रखो, अच्छे वक्त को देखने के लिए बुरे वक्त को झेलना भी पड़ता है। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has been appointed as the new head of World Bank in India? Bharat में विश्व बैंक के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑगस्टे तानोआ कॉमे को जो है अपॉइंट किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है ऑगस्टे तानोआ कॉमे भारत के लिए विश्व बैंक के कंट्री डायरेक्टर बनाए गए हैं और ये जुनैद कमाल अहमद की जगह लेंगे, जिन्होंने हाल ही में 5 साल का जो अपना कार्यकाल है ये कंप्लीट किया है। इससे पहले इन्होंने जनवरी 2017 से अप्रैल 2019 तक विश्व बैंक समूह के स्वतंत्र मूल्यांकन समूह में मानव विकास और आर्थिक प्रबंधन विभाग के निदेशक के रूप में काम किया है। वर्ल्ड बैंक की हम बात करें तो इसकी स्थापना 1944 जुलाई के अंदर हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। प्रेसिडेंट है डेविड मालपास और एमडी एंड सीएफओ है Anshula Kant. Top 5 international appointments को हम रिवाइज करें। New president of International Fund for Agriculture Development तो ये है Alvaro Lario. New chief economist of the World Bank तो ये है Indermit Gill. Fifteenth prime ministers of Sri Lanka तो ये है Dinesh Gunewardene. In India Bangladesh new high commissioner तो ये है Mohammad Mustafizur Rahman. New president of International Aluminium Institute तो यह है Satish Pai. Second number question है, in which country will the world's first vertical city named the Line be built? The Line नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर किस देश में बनाया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बनाया जाएगा सऊदी अरेबिया के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सऊदी अरब दुनिया को ऐसी अद्भुत चीज देने वाला है जिसकी कल्पना केवल फिल्में ही कर सकती हैं और सऊदी अरब दुनिया की जो पहली वर्टिकल सिटी है ये बनाने जा रहा है। इस प्रोजेक्ट को the line नाम दिया गया है।
ये वन बिल्डिंग सिटी होगी और इसकी जो चौड़ाई है ये 200 मीटर होगी, जबकि इसकी लंबाई 170 किलोमीटर होने वाली है। इतना ही नहीं, यह सी लेवल से 500 मीटर ऊपर होने वाली है और ये एक कार मुक्त शहर होगा जो 100 फीसदी नवीकरणीय ऊर्जा पर चलेगा और अपने निवासियों को एक अधिक प्रदूषित दुनिया में स्वच्छ हवा प्रदान करने वाला है। सऊदी अरेबिया की बात करें तो Saudi Arabia is located in the continent of Asia. इसकी कैपिटल रियाद है। करेंसी यहाँ पे चलती है सऊदी रियाल। प्राइम मिनिस्टर है Shah Salman. Which country will start the Neom city project? तो ये ये भी जो है सऊदी अरेबिया के अंदर चलाया जाएगा। What is the name of the parliament of Saudi Arabia? तो इसको बोलते हैं मुजलिस अल बोलते हैं। Which is the longest river of Saudi Arabia? तो ये है Wadi Al Rumha. Third number question है which has become the first city in India to make traffic data public by Google? Google के द्वारा यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला भारत का जो पहला शहर है ये कौन सा बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गया है औरंगाबाद, बन गया है महाराष्ट्र का। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। हाल ही में गूगल ने प्रसिद्ध किए एनवायरमेंटल इनसाइट्स एक्सप्लोरर डेटा में औरंगाबाद ने प्रथम स्थान पाया है। नई दिल्ली में संपन्न हुए कार्यक्रम में औरंगाबाद का यातायात डेटा सार्वजनिक रूप से लॉन्च किया गया है और डेटा लॉन्च इवेंट नई दिल्ली में संजय गुप्ता की अध्यक्षता में आयोजित किया गया है। गूगल के पास एनवायरमेंटल इनसाइट्स एक्सप्लोरर नामक एक सुविधा है जो शहरों को कार्बन उत्सर्जन स्रोतों को मापने, विश्लेषण करने और उत्सर्जन को कम करने के लिए रणनीति तैयार करने में मदद करती है। भारत में गूगल की पर्यावरण अंतर्दृष्टि एक्सप्लोर सुविधा केवल बेंगलोर, चेन्नई, पुणे और औरंगाबाद के लिए उपलब्ध है। टॉप फाइव इंडियाज फर्स्ट को हम रिवाइज करें। Which has become India's first carbon neutral panchayat? तो ये है पल्ली जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। Which is the first state in India to launch space tech framework in the metaverse for space technology? तो ये जो है तेलंगाना के अंदर है। Which has become the first state in India to start carbon neutral farming method? तो ये जो है ऐसा करने वाला केरला बना है। Where will the first bullet train station in India be built by 2024? तो ये है हो जाएगा सूरत गुजरात के अंदर। India's who has declare the first other area based conservation measure? तो ये जो बना है ये अरावली बायोडाइवर्सिटी जो पार्क है इसे डिक्लेयर किया गया है। फोर नंबर क्वेश्चन है who has become the new director of prime minister's office? प्रधानमंत्री कार्यालय की नई निदेशक कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बनी है श्वेता सिंह बनी है।
सी इसका करेक्ट आंसर है। भारतीय विदेश सेवा आईएफएस की जो ऑफिसर है श्वेता सिंह को प्रधानमंत्री कार्यालय में जो डायरेक्टर की पोस्ट है इस पे अपॉइंट किया गया है। श्वेता सिंह 2008 बैच की आईएफएस ऑफिसर है और कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने उनके तीन साल के कार्यकाल को मंजूरी दी है। प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस की हम बात करें, the prime minister's office works under the prime minister और इसकी स्थापना 1947 के अंदर हुई थी। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। Appointments of top five famous womens की हम बात करें, first woman fighter pilot of Indian army तो ये बनी है Abhilasha Barak. New female prime minister of France तो ये है Elisabeth Borne. New chairperson of central board of secondary education तो ये है Nidhi Chhibber. The new CEO of Aditya Birla Capitals तो ये कौन है? विशाखा मूले हैं। New director of forest research institute तो ये बनी है रेणु सिंह। फाइव नंबर क्वेश्चन है, where will the multilateral aerial exercise Pitch Black 2022 be held? बहुपक्षीय हवाई युद्ध अभ्यास पीच ब्लैक 2022 कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जो है आयोजित किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। भारत इस महीने ऑस्ट्रेलिया में होने वाले एक मेगा हवाई युद्ध अभ्यास में शामिल होगा और इस एक्सरसाइज में भारत समेत 17 देशों के लगभग 100 विमान और 2500 सैन्य कर्मी भाग लेंगे। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने पिच ब्लैक नाम के इस अभ्यास में भारत की भागीदारी की पुष्टि की है और अभ्यास पिच ब्लैक 2022 शुरू करने के लिए एक्सरसाइज पिच ब्लैक एक द्विवार्षिक तीन सप्ताह का बहुराष्ट्रीय बड़ा बल रोजगार अभ्यास है। पिच ब्लैक अभ्यास में Australia, Canada, France, Germany, Indonesia, Bharat, Japan, Malaysia, Netherland, New Zealand, Philippines, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, थाईलैंड, संयुक्त अरब अमीरात, ब्रिटेन और अमेरिका के लगभग 100 विमान और 2500 सैन्य कर्मी शामिल होने वाले हैं। टॉप फाइव मिलिट्री एक्सरसाइजेज को हम रिवाइज करें। जॉइंट स्पेशल फोर्स एक्सरसाइज जिसका नाम है Khanjar 2022 has been organise between India और जो किर्गिस्तान की आर्मी है इसके बीच में ये किया गया है। जो बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज है नाम है वरुण 2022 है, ये जो है फ्रांस और इंडिया के बीच में हुआ है। बालिक बालिकतान 2022 जो मिलिट्री एक्सरसाइज है ये ऑर्गेनाइज हुआ है अमेरिका और फिलीपींस के बीच में। एक्स दस्तलिक जो जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है ये इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ है। लामित्य 2022 जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है ये होने वाला है इंडिया और जो सेशेल्स की मिलिट्री सिक्योरिटी फोर्स है इसके बीच में। सिक्स नंबर क्वेश्चन है where is the fourth ONGC Para Games 2022 held? चौथे ओएनजीसी पैरा गेम 2022 कहाँ पर आयोजित हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जो है न्यू दिल्ली के अंदर हुए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और आवासन और शहरी कार्य मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी ने नई दिल्ली के त्यागराज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में चौथे ओएनजीसी पैरा खेलों का उद्घाटन किया है। आठ केंद्रीय तेल और गैस सार्वजनिक उद्यमियों के कर्मचारी दो दिव्यांग व्यक्ति तेल और प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड के द्वारा 2 से 4 अगस्त 2022 के दौरान आयोजित किए जा रहे चौथे ओएनजीसी पैरा गेम्स में भाग ले रहे हैं। ओएनजीसी ने भारत की पैरा ओलंपिक समिति की मदद से 2017 में अपने पहले संस्करण से एक अंतर्राष्ट्रीय प्रारूप पर पैरा गेम्स का आयोजन किया और इसमें ओएनजीसी के 120 दिव्यांग कर्मचारियों ने एथलेटिक्स, बैडमिंटन, टेबल टेनिस और व्हीलचेयर दौड़ जैसे खेलों में भाग लिया था। Top five upcoming sporting venue की हम बात करें, Which city will host the Summer Olympic and Para Olympic Games 2028? तो ये जो है ये होने वाले हैं लॉस एंजलिस के अंदर यूएसए में। Where will the World Athletics Championship 2025 be held? तो ये जो है ये होने वाले हैं टोक्यो जापान में। Which state will host the 36 National Games 2022? तो ये जो होस्ट करने वाला है गुजरात करने वाला है। Where will the Khelo India Youth Games 2021-22 be organise? तो ये पंचकुला हरियाणा के अंदर होने वाले हैं। Badminton tournament Thomas and Uber Cup 2022 तो ये जो है ये होने वाला है बैंकॉक और थाईलैंड के अंदर। सेवन नंबर क्वेश्चन है with which Indian armed force the Indian Institute of Science as science signed an MOU to collaborate on research and development work? किस भारतीय सशस्त्र बल के साथ भारतीय विज्ञान संस्थान ने अनुसंधान और विकास कार्यों में सहयोग करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इंडियन नेवी के साथ में ये समझौता हुआ है। आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्यों के अनुरूप भारतीय नौसेना की आत्मनिर्भरता सुनिश्चित करने की दिशा में बढ़ने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं और इस साझेदारी के तहत भारतीय विज्ञान संस्थान और भारतीय नौसेना डिजाइन और शिक्षा प्रौद्योगिकी सहित एरोस्पेस, वैमानिकी, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में परस्पर समन्वय से ये कार्य करेंगे। जिन विशेषज्ञताओं पर ध्यान दिया जाएगा उनमें प्रणोदन एवं प्रणोदन प्रणाली, इस्पात प्रौद्योगिकी, सामग्री विज्ञान, पर्यावरण विज्ञान, इंजीनियरिंग और मशीन लर्निंग इसके अंदर शामिल है। इंडियन नेवी की बात करें, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। नेवी डे सेलिब्रेट किया जाता है 4 दिसंबर को। चीफ ऑफ द नेवी है R Hari Kumar. INS Karanj has been inducted into the Indian Navy. What is this? तो ये जो है ये सबमरीन है। Who has developed India's first air drop container Sahayak NG? तो ये जो है ये डेवलप डीआरडीओ और इंडियन नेवी के द्वारा। 8 नंबर क्वेश्चन है, which technology company has developed an artificial intelligence tool named AlphaFold for highly precise prediction of protein shape and structure? Protein के आकार और संरचनाओं की अत्यधिक सटीक भविष्यवाणी के लिए अल्फा फोल्ड नामक कृत्रिम बुद्धिमत्ता उपकरण को किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने विकसित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है डीप मिन टेक्नोलॉजीज के द्वारा ये डेवलप किया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अल्फा मोड एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम ने विज्ञान के लिए ज्ञात लगभग सभी सूचीबद्ध प्रोटीन के लिए संरचनाओं की भविष्यवाणी की है। डीप मीन परियोजना के द्वारा लगभग सभी मानव प्रोटीनों को संरचना का खुलासा करने के लिए एक साल बाद ये विकास हुआ है। प्रोटीन सूक्ष्म तंत्र है जो मानव शरीर के व्यवहार को नियंत्रित और संचालित करते हैं। मानव जीनोम में 20,000 से अधिक प्रोटीन के निर्देश है जो लंबे समय से वैज्ञानिकों से दूर है और उनके आकार और तंत्र को समझना कैंसर जैसी बीमारियों के उपचार और प्रभावी स्वास्थ्य रणनीतियों को तैयार करने के लिए ये महत्वपूर्ण हो सकता है। अनफोल्ड जीवन विज्ञान में एकमात्र और महत्वपूर्ण प्रगति है जो एआई की शक्ति को प्रदर्शित करता है। प्रोटीन की थ्री डी संरचना का निर्धारण करने में कई महीनों या वर्षों का समय लगता है और अब इसमें सेकंड लगते हैं। अल्फा मोड ने पहले से ही बड़े पैमाने पर खोजों को तेज और सक्षम किया है, जिसमें क्रैकिंग भी शामिल है। 9 नंबर क्वेश्चन है, Which medal has been won by the Indian women's lawn ball team for the first time in history in the Birmingham Commonwealth Games 2022? इतिहास में पहली बार भारतीय महिला लॉन बॉल टीम ने बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कौन सा जो पदक है ये जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इसके अंदर आप इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। भारतीय लॉन बॉल टीम ने बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है और पूरे देश को इस गुमनाम से खेल को देखने के लिए प्रेरित भी किया। भारत की लवली चौबे, पिंकी, नयन, मोनी सेखिया और रूपा रानी की चौकड़ी ने दक्षिण अफ्रीका को फाइनल में 17-10 से हराया और प्रतियोगिता की महिला फोर स्पर्धा में भारत पहली बार उतरा था।
लॉन बॉल स्पोर्ट के बॉल का वज़न करीब डेढ़ किलो होता है और ये एक तरफ़ ज़्यादा भारी होती है ताकि खिलाड़ी इसको कर्ल या घुमा सके। 1930 से ही ये खेल राष्ट्रमंडल खेलों का हिस्सा रहा है और 1966 को छोड़कर मतलब 1966 को छोड़कर 1930 से ही ये राष्ट्रमंडल खेलों का हिस्सा है। टेन नंबर क्वेश्चन है who has become the new director general of Indo Tibet border police force Bharat Tibet Seema police बल के लिए नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन बन गए हैं। बीस का करेक्ट आंसर है। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन ने नई दिल्ली में भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाला है। डॉक्टर थाउसेन 1988 बैच के जो मध्य प्रदेश कैडर के ये भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी है। भारतीय पुलिस सेवा के संजय अरोड़ा ने डॉक्टर थाउसेन को कार्यभार संभाला। श्री संजय अरोड़ा ने दिल्ली पुलिस आयुक्त का कार्यभार संभाला। 1962 में स्थापित आईटीबीपी भारत चीन सीमाओं की रक्षा करता है और ये छत्तीसगढ़ में नक्सल विरोधी अभियानों सहित विभिन्न आंतरिक सुरक्षा के लिए भी तैनात है। चलिए कल के जो एमसीक्यू है, उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फ़र्स्ट क्वेश्चन है यूईएफए महिला यूरोपीय चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का जो टाइटल है, ये किस देश ने जीता है? तो ये इंग्लैंड ने जीता है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, अखिल भारतीय जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों की पहली बैठक कहाँ पर आयोजित हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है, ये न्यू दिल्ली के अंदर हुई है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन धरती की निगरानी के लिए S S L V D one E O S zero two नामक मिशन कहाँ से लॉन्च करेगा? तो ये सतीश धवन स्पेस सेंटर हरिकोटा से करने वाला है। फोर नंबर क्वेश्चन है, वर्ल्ड वाइड वेब जो डे है ये कब बनाया गया है? तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो मनाया गया है एक अगस्त को। सी इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, ट्रैफ़िक रोड पर चल रहे काम की जानकारी प्रदान करने के लिए किस बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में स्ट्रीट व्यू सेवा शुरू की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये गूगल ने स्टार्ट की है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, आदिपुरम फेस्टिवल 2022 है, ये किस राज्य के अंदर मनाया गया है? तो ये जो है ये मनाया जाता है तमिलनाडु के अंदर, ए इसका करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भाग लेने वाली भारत की सबसे कम उम्र की जो एथलीट है ये कौन सी बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गई है अनाहत सिंह बन गई है, ए इसका करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू उप पुलिस अधीक्षक कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गई है मनीषा रोपेटा बन गई है, बीस का करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो ये ओडिशा के मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है। टेन नंबर क्वेश्चन है, पीआईबी के प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ये बने हैं सत्येंद्र प्रकाश। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। महाराष्ट्र सरकार ने मदर टेरेसा स्मृति पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो पुरस्कार है ये दिया मिर्जा और अफरोज शाह को दिया गया है, तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का study gloss question. Who has become the new chief secretary of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के नए मुख्य सचिव कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको सेशन पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.